एक समय की बात है, एक घने जंगल में एक हाथी जिसका नाम गन्नू था और एक भालू जिसका नाम बानू था रहते थे। उनके आकार और दिखावे में बड़े अंतर के बावजूद गन्नू और बानू सबसे अच्छे दोस्त थे। एक दिन जब वे वन में सैर कर रहे थे तो गन्नू और बानू गहरे जंगल में छुपे एक रहस्यमयी गुफा के पास गए। दोनों ने उत्सुकता के साथ गुफा का के अंदर जाकर देखने का निर्णय लिया। जब वे अंधेरे में गुफा के भीतर आगे बढ़े तो उन्होंने गुफा के केंद्र में चमकदार रत्न पाया। मणि की चमक देखकर दोनों उत्सुक होकर गन्नू हाथी और बानू भालू दोनों एक साथ रत्न के लिए हाथ बढ़ाया। जैसे ही दोनों ने उस मणि को छुआ तो उनके स्पर्श ने एक जादुई चमक उत्पन्न हुई, जिससे दोनों घिर गए। जब रोशनी हटी तो वह एक जादुई दुनिया में थे, जहां जादुई प्राणियों और अद्भुत दृश्यों से भरा हुआ नजारा नजर आ रहा था। इस जादुई विश्व में गन्नू हाथी और बानू भालू ने अपनी मित्रता और सहयोग का परीक्षण करने वाली चुनौतियों का सामना किया और दुनिया से निकलने की सोची। दोनों ने एक साथ मिलकर ऊंचे पहाड़ों को पार किया, खतरनाक नदियों को पार किया और चालाक प्राणियों को हराया। इस दौरान वे एक दूसरे के वफादार बन सच्चे मित्र हो गए। अपनी यात्रा के माध्यम गन्नू हाथी और बानू भालू ने जाना कि सच्ची मित्रता की कोई सीमा नहीं होती और जब एक सच्चा मित्र साथ हो तो किसी भी बाधा चुनौती को पार कर सकते हैं। अंत में वे जंगल में वापस पहुंचे। उनकी दोस्ती पहले से कहीं ज्यादा मजबूत थी। उस दिन के बाद गन्नू हाथी और बानू भालू ने वन की जादू भरी जंगल की दुनिया की खोज जारी रखी और जब भी उन्हें कोई चुनौती मिलती है तो वह साथ में मिलकर उसका सामना करते हैं। वह समझ चुके हैं कि मित्रता के साथ कोई भी कार्य असंभव नहीं है।